Hello guys, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज हम रिव्यू करने वाले हैं Maruti Suzuki Swift L X I B S six का। इसी का रिव्यू करेंगे इस वीडियो में, जानेंगे इसके फीचर्स और ऑन रोड प्राइस के बारे में। इसमें जो वेरिएंट आते हैं वो जान लेते हैं। L X I, V X I, Z X I और जेड एक्स आई प्लस इसका टॉप वेरिएंट है जिसका रिव्यू कर रहे हैं। ये बेस वेरिएंट है। तो इसमें आपको फ्रंट में हाइलोजन हेडलैम्प मिलते हैं, साथ में इंडिकेटर मिलेंगे देखिए, और फॉग लैम्प नहीं आते इसके अंदर। आफ्टर मार्केट आप इसमें लगवा सकते हैं। एस का मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है इसमें। बात करेंगे अब व्हीलों की, तो इसमें आपको स्टील व्हील मिलते हैं, व्हील कवर नहीं मिलेंगे आपको इसमें। बेस वेरिएंट है जिनका साइज़ है वन सिक्सटी फाइव अस्सी आर चौदह इंचज़ के व्हील दिए गए हैं। स्टील व्हील मिलते हैं आपको। ये साइड प्रोफाइल देख रहे हैं आप गाड़ी की, साइड प्रोफाइल से बहुत ही बढ़िया लुक है गाड़ी का देखने में। बात करेंगे अब इसके डायमेंशन की, तो इसमें आपको अड़तीस सौ चालीस एम एम की इसकी लेंथ है, विड्थ है सत्रह सौ पैंतीस एम एम की और हाइट है पंद्रह सौ तीस एम एम की हाइट है। और व्हील बेस है इसका चौबीस सौ पचास एम एम का व्हील बेस है। बात करेंगे ग्राउंड क्लियरेंस की, तो एक सौ तिरसठ एम एम की इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है। टर्निंग रेडियस है इसका चार पॉइंट आठ मीटर का टर्निंग रेडियस है। बात करेंगे अब सस्पेंशनों की, तो इसमें आपको front suspension MacPherson strut type दिए गए हैं। रियर सस्पेंशन आपको टॉरिजन बीम टाइप मिलते हैं। रियर सस्पेंशन बात करेंगे अब माइलेज की, तो इसमें आपको इक्कीस पॉइंट दो एक के एम पी एल की माइलेज मिलती है, जो कि कंपनी क्लेम करती है। तो बहुत ही बढ़िया माइलेज मिलती है आपको इसमें। बात करेंगे अब इसके प्राइस की, तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो जान लेते हैं। इसका एक्स शोरूम प्राइस है पाँच लाख उन्नीस हज़ार। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो पाँच लाख इक्यानवे हज़ार इसका ऑन रोड प्राइस है। दिल्ली का प्राइस है जो मैंने आपको बताया। तो दोनों ही प्राइस मैंने आपको बता दिया। अगर आप इसका बेस वेरिएंट लेते हैं तो आपको स्टील व्हील मिलते हैं। अगर आप इसका we x I variant लेते हैं तो उसमें आपको व्हील कवर मिलते हैं। जेड एक्स आई में आपको अलाई व्हील मिलेंगे और जेड एक्स आई प्लस में आपको डुअल टोन में मिलते हैं अलाई व्हील। फेंडर पे इंडिकेटर दिए गए हैं। साइड मिरर आपको बॉडी कलर नहीं मिलेगा, ब्लैक ही मिलता है। डोर हैंडल भी आपको ब्लैक ही मिलते हैं इसमें। आफ्टर मार्केट आप पेंट करवा सकते हैं। ये रियर प्रोफाइल देख रहे हैं आप गाड़ी की, रियर प्रोफाइल से बहुत ही बढ़िया लुक है गाड़ी का देखने में। तो रियर में आपको रूफ पे एंटीना दिया गया है और high mount stop lamp, defogger rear wiper नहीं मिलेगा। स्विफ्ट की बैजिंग दी गई है, एल ई डी टेल lamp मिलते हैं आपको इसमें।
और एस का मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है। इसमें चार पार्किंग सेंसर मिलते हैं रियर के बम्परों पे आपको। इसमें चार पार्किंग सेंसर मिलेंगे। ये दूसरी साइड की प्रोफाइल है गाड़ी की। दूसरी साइड से भी बहुत ही बढ़िया लुक है गाड़ी का देखने में। बात करेंगे फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, तो इसमें आपको सैंतीस लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी दी गई है। बात करेंगे अब इसके सेफ्टी फीचर्स की, तो इसमें आपको डुअल एयरबैग दिया गया है, driver side and co driver side, A B S with E B D, A B S यानी anti lock brake system, E B D यानी electronic brake force distribution, engine immobiliser. Rear के डोरों में आपको चाइल्ड सेफ्टी लॉक मिलता है और इसमें आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर दिया गया है सेफ्टी फीचर्स में, जिससे कि आपको गाड़ी पार्क करने में काफ़ी आसानी होगी। और साथ में ही सीट बेल्ट वार्निंग लाइट। तो ये सारे सेफ्टी फीचर्स इसमें दिए गए हैं कंपनी फिटेड, जो मैंने आपको बताया। अगर आप जेड एक्स आई प्लस लेते हैं तो उसमें आपको टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है सेवन इंचज़ का, और जेड एक्स आई प्लस में आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा भी मिलता है, वो सिर्फ टॉप वेरिएंट में ही मिलता है। अगर आप जेड एक्स आई गाड़ी लेते हैं तो उसमें आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा नहीं मिलेगा, जेड एक्स आई प्लस में ही मिलता है। ये वाला डोर और साइड मिरर आपको ब्लैक ही मिलते हैं। यहाँ से आप रियर डोरों को खोलने का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ से आप फ्यूल भरवाएंगे। फ्यूल टैंक कैपेसिटी सैंतीस लीटर की है। चलिए बैक डोर खोल लेते हैं, बूट स्पेस देख लेते हैं कैसा बूट स्पेस मिलता है आपको इसमें। तो ड्राइवर साइड यहाँ पे दो लीवर दिए गए हैं फ्यूल डोर और बैक डोर खोलने के लिए, तो हम बैक डोर खोल लेते हैं, बूट स्पेस देख लेते हैं कैसा बूट स्पेस आपको इसमें मिलता है। तो इसमें आपको बेस वेरिएंट है तो रियर पार्सल ट्रे नहीं मिलेगी, कंपनी फिटेड, आफ्टर मार्केट आप लगवा सकते हैं रियर पार्सल ट्रे। यहाँ पे कुछ स्पेस दिया गया है सामान कैरी करने के लिए हुक, और ये आपका स्पेयर व्हील है जो कि आपको स्टील व्हील मिलता है। तो इसमें आपको दो सौ अड़सठ लीटर का बूट स्पेस मिलेगा, दो सौ अड़सठ लीटर का बूट स्पेस आपको इसमें मिलता है। तो बढ़िया बूट स्पेस है। चलते हैं रियर डोर के इंटीरियर में। ये वाला डोर भी आपको मैनुअल ही दिया गया है, पावर विंडो नहीं मिलेगा। चाइल्ड सेफ्टी लॉक देखिए यहाँ पे दिया गया है, मैनुअली ऑपरेट करेंगे। बोतल रखने का स्पेस दिया गया है, स्पीकरों की जगह दी गई है, स्पीकर नहीं है इसके अंदर, आफ्टर मार्केट आप लगवा सकते हैं। ये गाड़ी की टूल किट है और रियर शीटों के हेड जो आपको फिक्स्ड मिलते हैं, एडजस्टेबल नहीं मिलेंगे। फ्रंट शीटों के भी हेड आप देख ही रहे हैं, एडजस्टेबल नहीं मिलते, फिक्स्ड दिए गए हैं इसमें।
और लेग रूम की अगर हम बात करें तो बहुत ही बढ़िया लेग रूम है। लेग रूम की प्रॉब्लम आपको इस गाड़ी में नहीं मिलेगी। वन लीटर की बोतल रखने का भी स्पेस दिया गया है इसमें, तो वन लीटर की बोतल भी आप इसमें रख सकते हैं। ये वाला डोर भी आपको मैनुअल ही दिया गया है, बोतल रखने का स्पेस मिलेगा, बोतल रखने का, और साथ में स्पीकर नहीं है इसके अंदर, स्पीकरों की जगह दी गई। आफ्टर मार्केट आप लगवा सकते हैं। ग्रिप असिस्टेंट दिए गए हैं लेफ्ट राइट में। लेग रूम आपने देख ही लिया। और जैसा कि मैं रियर पैसेंजर सीट पर बैठा हूँ तो मैं फ्रंट डैशबोर्ड की एक लुक दे देता हूँ, कैसा लगता है आपको फ्रंट डैशबोर्ड देखने में। तो फ्रंट डैशबोर्ड आपको ऑल ब्लैक ही मिलता है, जो कि अपोस्ट्री से मैच करता हुआ दिखेगा। तो चलते हैं फ्रंट डोर के इंटीरियर में। रियर डोर का इंटीरियर तो आपने देख ही लिया, अपोस्ट्री पूरी ब्लैक ही मिलती है आपको इसमें। ये फ्रंट फ्रंट डोर की डोर ट्रिम है, जिसमें कि आप ये वाला डोर भी मैनुअल ही दिया गया है, देखिए मैनुअली मिलेगा। और यहाँ पे बोतल रखने का स्पेस दिया गया है, मैप पॉकेट का स्पेस मिलेगा, स्पीकर नहीं है इसके अंदर, आफ्टर मार्केट आप इसमें लगवा सकते हैं। ये ड्राइवर सीट आप देख रहे हैं, ड्राइवर सीट आपको ओनली बैक एडजस्ट मिलती है, हाइट एडजस्ट नहीं मिलेगी ड्राइवर सीट आपको इसमें। राइट साइड में आपको एसी वेंट्स दिए गए हैं और नीचे आएंगे हेडलाइट लेवलिंग के स्विचेस दिए गए हैं राइट साइड में ही। की देख लेते हैं तो आपको की देखिए बिल्कुल सिंपल की मिलती है आपको इसमें, रिमोट की नहीं मिलेगी, दोनों की सिंपल मिलती है। रिमोट की आपको we x आई गाड़ी में मिलती है। बात करेंगे स्टीयरिंग व्हील की तो इसमें आपको फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग दिया गया है। S R S airbag, इसका मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ, थ्री स्पोक व्हील के साथ मिलता है आपको इसमें। टिल्ट स्टीयरिंग दिया गया है, जिसमें कि अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं आप स्टीयरिंग व्हील को up and down. Right side में हेडलाइट के कंट्रोल्स दिए गए हैं, लेफ्ट में वाइपर के कंट्रोल्स दिए गए हैं। एम I D देख लेते हैं तो छोटी सी डिजिटल डिस्प्ले दी गई है इसमें, जो आपको किलोमीटर क्लॉक, फ्यूल भी इसमें शो हो जाएगा, कितना फ्यूल है आपकी गाड़ी में। सीट बेल्ट वार्निंग लाइट, तो ये छोटी सी डिजिटल डिस्प्ले दी गई है। आर पी एम मीटर भी दिया गया है इसमें। और दो ए सी वेंट्स मिलते हैं आपको इसमें हज़ार के स्विचेस के साथ। और इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको इसमें नहीं मिलता, आफ्टर मार्केट आप इसमें लगवा सकते हैं इंफोटेनमेंट सिस्टम। और नीचे आएंगे तो आपको ए सी के कंट्रोल्स दिए गए हैं, यहाँ पे मैनुअल ए सी मिलता है आपको इसमें। और ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट दिया गया है। दो कप होल्डर रखने का स्पेस मिलेगा कंसोल पे। बात करेंगे गियर लीवर की, फाइव फॉरवर्ड वन रिवर्स के साथ gear lever, hand brake lever भी नॉर्मल दिया गया है इसमें। को ड्राइवर साइड ये आपको एक S R S air bag और मिलता है। ये आपका ग्लो बॉक्स है, जो बढ़िया स्पेस है इसमें भी, देखिए हैं आप।
और ये वाला डोर भी आपको मैनुअल ही दिया गया है। बोतल रखने का स्पेस दिया गया है इसमें, स्पीकरों की जगह मिलती है। आफ्टर मार्केट आप स्पीकर इसमें लगवा सकते हैं, कंपनी फिटेड नहीं आते इस वेरिएंट में स्पीकर। और फ्रंट में आपको सनवाइज़र और reading lamp, I R V M आपको इसमें नॉर्मल दिया गया है। Co driver side sun visor, grip assistant. तो इंटीरियर आपने देख ही लिया। हुड खोल लेते हैं, चलते हैं इंजन रूम में। यहाँ पे लीवर दिया गया है, हुड खोल लिया है हमने। आगे इंजन रूम में हुड के इनसाइड ये कवर दिया गया है जो कि इंजन की वाइब्रेशन को कंट्रोल करता है, जो कवर आपने देखा। और इसमें आपको एंटी लॉक ब्रेक सिस्टम यहाँ पे दिया गया है, यानी ए बी एस। ग्यारह सौ सत्तानवे सी सी का इंजन दिया गया है इसमें। B S six petrol engine मिलता है आपको, अपग्रेडेड इंजन दिया गया है। बात करेंगे पावर की, बयासी बी एच पी की पावर मिलेगी आपको छह हज़ार आर पी एम पे। अगर हम टॉर्क की बात करते हैं, एक सौ तेरह एन एम की टॉर्क मिलेगी चार हज़ार दो सौ आर पी एम पे। सो फ्रेंड्स, ये था review Maruti Suzuki Swift L X I का, यानी बेस वेरिएंट का रिव्यू आपने देखा। तब तक के लिए सीट बेल्ट पहनिए, हेलमेट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।